हेलो फ्रेंड्स, चलिए तो current affairs का एक मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आजकल news में चल रहा है उसको ब्रीफ में डिस्कस कर लेते हैं कि Kigali amendment and Montreal protocol. कुछ ना कुछ आप लोगों ने इसके बारे में पढ़ा होगा अभी newspaper's में, तो वो topic exam point of view से किस तरीके से इंपॉर्टेंट है उसका थोड़ा एनालिसिस कर लेते हैं। ठीक है, तो अगर टॉपिक की बात करें कि ये news में आपको करना क्या क्या है कवर, कौन कौन से टॉपिक कवर करना है, तो वो कुछ इस तरीके से है कि <clears throat> the first is Vienna convention करके एक चीज है जो आपको ये कॉन्टेक्स्ट में पता होनी चाहिए। सेकंड is Montreal protocol आपको पता होना चाहिए। थर्ड is Kigali agreement या फिर Kigali amendment. Fourth one is ozone layer के बारे में, क्योंकि ये तीनों चीजें उसी के बारे में कुछ ना कुछ बोल रही है। फिफ्थ is के इंडिया का अप्रोच क्या है ये तीनों की तरफ वो, और कुछ बेसिक फैक्ट्स, ठीक है, जो आपको upsc की Preliminary एग्जामिनेशन में काम लग सकते हैं। ठीक है, तो ये पांच छह चीज आपको पता होनी चाहिए ये news टॉपिक को लेकर। ठीक है, चलिए तो पांचों चीजों को एक एक करके ब्रीफ में देख लेते हैं कि क्या है, किस तरीके से। तो पहला है vienna convention. ठीक है, ये सारी चीजें, ये सारे कन्वेंशन, एग्रीमेंट, अमेंडमेंट, ये सब ozone layer के प्रोटेक्शन की बात कर रहे हैं, ozone layer के प्रोटेक्शन की बात कर रहे हैं। तो इसके प्रोटेक्शन की बात चालू हुई थी 1985 में कुछ ऑन एन एवरेज 30 कंट्रीज ने मिलके ये vienna convention साइन किया था। ठीक है, vienna convention साइन किया था, जिसमें उनका मेन पर्पस ये था कि to protect the ozone layer, ये उनका मेन पर्पस था कि ozone layer को प्रोटेक्ट करना है। ठीक है, कन्वेंशन साइन किया मतलब एक डॉक्यूमेंट उन लोगों ने जारी किया है, डॉक्यूमेंट में लिखा था कि भाई ये ozone layer का ये इंपॉर्टेंस है, उस रिगार्डिंग हमको उसको प्रोटेक्ट करना है, और नीचे उन लोगों ने बोला कि हाँ बराबर है। ठीक है, तो एक मेजर पर्पस को उन लोगों ने बोला। अब यहाँ पे उन लोगों ने पर्पस अपना दिखा दिया कि हमारा ये पर्पस है कि ozone layer को प्रोटेक्ट करना है। ठीक है, 1985 में उन लोगों ने अपना पर्पस क्लियर कर दिया कि हमको ozone layer को प्रोटेक्ट करना है। अब वो पर्पस को फुलफिल करने के लिए, वो पर्पस को फुलफिल करने के लिए डिटेल में, ठीक है, डिटेल में अलग अलग रूल्स कि हाँ भाई उसके लिए हम लोग ये करेंगे, फिर ये करेंगे, फिर ये करेंगे, फिर ये करेंगे, मतलब उसका डिटेलिंग कि किस तरीके से वो चीज की जाएगी। ठीक है, वो डिटेलिंग उन लोगों ने किया 1987 1987 में उन लोगों ने वो डिटेलिंग चालू किया कि हाँ इस तरीके से हम लोग वो प्रोटेक्शन की बात करेंगे, जिसको हम लोग बोलते हैं montreal protocol, जिसको हम लोग बोलते हैं montreal protocol. तो vienna convention के मेजर पर्पस को फुलफिल करने के लिए, उसको अचीव करने के लिए उन लोगों ने जो प्रोटोकॉल्स बनाए कि ये फॉलो करना रहेगा, वो फॉलो करना रहेगा, XYZ चीजें को ध्यान में रखना पड़ेगा, तो प्रोटोकॉल के फॉर्म में montreal protocol उन लोगों ने बनाया, ठीक है। तो यहाँ से उनका सारा चालू होता है, ठीक है। इंडिया ने ये चीज को, इंडिया ने vienna convention को साइन किया हुआ है, वो चीज आपको पता होनी चाहिए। प्री में अगर वन ऑफ the statement आता है तो आपको आइडिया होना चाहिए, ठीक है। ऑर्डर भी आपको पता होना चाहिए कि पहला कौन सा आया था, बाद में कौन सा आया था, ठीक है। फिर आता है तो फिर montreal protocol के वो क्या है। तो montreal protocol का उनका मेन गोल या फिर मेन ऑब्जेक्टिव ये था कि ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस को फेज आउट करना है, ठीक है। ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस को फेज आउट करना है, ये उनका मेन ऑब्जेक्टिव था montreal protocol को लेकर। तो ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस क्या है, तो जैसे हम लोग अभी ozone layer के बारे में देखेंगे तो वो ozone layer को तोड़ने वाले, ठीक है, वो ozone layer को खराब करने वाले सब्सटेंस, ऐसा कोई मटेरियल, ऐसा कोई केमिकल या फिर ऐसा कोई एटम, कुछ भी चीज कि जो ozone layer को डिस्ट्रॉय कर रहा है, खराब कर रहा है, that is ozone depleting substance, उसको फेज आउट करना है। फेज आउट करना मतलब उसका कंजप्शन धीरे धीरे करके डिक्रीज करना है कि अगर आज के दिन में हम लोग वो मटेरियल का यूज 10 जितना कर रहे हैं तो भाई अगले साल उसको 8 जितना लाना है, फिर उसको 5 जितना लाना है, तो ऐसे ऐसे करके उसको फेज आउट करना है। ये उन लोगों ने मेजर ऑब्जेक्टिव सेट किया था। 1987 में उन लोगों ने प्रोटोकॉल का फॉर्मेशन चालू किया, वो एनफोर्स किया गया 1989 में कि हाँ ये बन के रेडी है, अब से ये प्रोटोकॉल्स आपको फॉलो करने रहेंगे। तो 1989 में उस चीज को एनफोर्स किया गया, ठीक है। करीब करीब 197 कंट्रीज ने उसको साइन करके रेटिफाई किया था, ठीक है। तो 1989 से ये चीज बन के रखी है। दो थोड़े टाइम बाद उसमें कुछ चेंजेस की जरूरत लगेगी ऑब्वियसली, जैसे हमारा कंजप्शन चेंज होता जाता है, ह्यूमन लाइफ में चेंजेस आते रहते हैं, इकोनॉमीज में चेंजेस आते रहते हैं, तो वैसे वैसे इसमें कुछ चीजें ऐड करने की और कुछ चीजें निकालने की जरूरत पड़ी। तो वो चीजों के लिए उन लोगों ने अलग अलग अमेंडमेंट्स करते गए, बदलाव लाते गए कि भाई ये चीजें चेंज करनी है, वो चीजें चेंज करनी है, ऐसा करके। तो उसी तरीके से, ठीक है, उसी तरीके से जो 8th amendment था, 8th amendment था, उसको किगाली अमेंडमेंट के तौर पे जाना जाता है कि उसमें कुछ मेजर चेंजेस आए हुए थे, ठीक है। तो आपका 8th amendment Kigali amendment के तौर पे जाना जाता है, जिसमें कुछ मेजर चेंजेस आए थे।
तो वापस से एक बार ऑर्डर बोलो तो vienna convention, जिसमें एक पर्पस बोला कि ओजोन लेयर को प्रोटेक्ट करना है, वो पर्पस को फुलफिल करने के लिए मॉन्ट्रियल में प्रोटोकॉल्स एस्टेब्लिश किए और वो प्रोटोकॉल्स में कुछ चेंजेस की रिक्वायरमेंट रही। तो वो चेंजेस के तौर पे जो 8वां अमेंडमेंट है वो है हमारा किगाली अमेंडमेंट। ठीक है, तो वो लाने की जरूरत क्यों पड़ी, किगाली अमेंडमेंट लाने की जरूरत पड़ी क्यों पड़ी और उसको इतना अलग से क्यों स्टडी किया जाता है, तो उसका रीजन कुछ यहाँ पे मेंशन किया हुआ है कि जैसे कि montreal protocol में ये बोला था कि हम लोग रिप्लेस कर रहे हैं सीएफसी को एचएफसी से। ठीक है, यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि मॉन्ट्रियल में सीएफसी क्लोरोफ्लोरोकार्बन को रिप्लेस करना है एचएफसी हाइड्रोफ्लोरोकार्बन से, कि अब से हम लोग सीएफसी का यूज ना करके एचएफसी का यूज करेंगे। ठीक है, कि सीएफसी का यूज ना करके अब से हम लोग एचएफसी का यूज करेंगे। तो ये रिप्लेस किया गया था montreal protocol में। ठीक है, क्यों ऐसा किया गया था भाई? तो उन लोगों ने ऐसा बोला कि ऐसा हम लोग इसलिए कर रहे हैं क्योंकि एचएफसी जो है वो ओजोन लेयर को डिस्ट्रॉय नहीं कर रहा है, जबकि सीएफसी कर रहा है, तो इसलिए उन लोगों ने एचएफसी ला दिया। पर थोड़े टाइम बाद पता ऐसा चला कि एचएफसी भले ओजोन लेयर को डिस्ट्रॉय नहीं कर रहा है, पर वो as a green house gas act कर रहा है। ठीक है, कि HFC as a green house gas act कर रहा है। ग्रीन हाउस गैस एक्ट कर रहा है, उसका मतलब क्या कि यहाँ पे सपोज के एटमॉस्फेयर में एचएफसी के पार्टिकल्स है, ठीक है, एटमॉस्फेयर में एचएफसी के पार्टिकल्स है, तो वो as a green house gas act करेंगे, मतलब अर्थ से जो भी रेडिएशन जाएगा उसको एब्जॉर्ब कर लेंगे, अर्थ से जो भी रेडिएशन जाएगा उसको एब्जॉर्ब कर लेंगे। ठीक है, एब्जॉर्ब करके वापस अर्थ की तरफ उसको री एमिट करेंगे, तो हीट यहाँ पे एंट्रेप्ड हो जाएगी, जिससे हमारा ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगा। तो उनको पता चला ये कि एचएफसी जो है अपना ग्रीन हाउस गैस के तौर पे काम कर रहा है, तो भाई ये भी ठीक नहीं है, ओजोन लेयर तो बच जा रहा है, ठीक है, भले उसको डिस्ट्रॉय नहीं कर रहा, पर ग्रीन हाउस गैस की तरह काम कर रहा है, तो ये चीज ठीक नहीं है। ठीक है, इन लोगों ने ये मॉन्ट्रियल में जो गलती हो गई थी उसको सुधारने के लिए उन लोगों ने 2016 में किगाली अमेंडमेंट लाया, जिसमें उन लोगों ने बोला कि भाई अब से हम लोग एचएफसी का भी यूज नहीं करेंगे, हमको एचएफसी को भी एलिमिनेट करना है। ठीक है, तो ये एक आपको प्रोसेस फ्लो पता होना चाहिए। तो फिर उन लोगों ने लाया किगाली अमेंडमेंट। ऑब्वियसली उसका मेन ऑब्जेक्टिव के हाइड्रोफ्लोरोकार्बन एचएफसी के यूज को फेज डाउन करना है। कितना फेज डाउन करना है, तो एक मेजर ऑब्जेक्टिव उन लोगों ने दिया कि 2047 तक करीब करीब 80% जितना रिडक्शन ला देना है। ठीक है, तो ये उन लोगों ने एक जनरल ऑब्जेक्टिव दिया गया था और ये चीज सब पे लीगली बाइंडिंग रहेगी, सबको कंपलसरी ये चीज को मानना पड़ेगा। जो भी कंट्री इसको रेटिफाई करके जाती है, साइन करके जाती है, उसको कंपलसरी मानना पड़ेगा। ठीक है, और इस चीज पे नजर रखने के लिए इस चीज पे नजर रखने के लिए उन लोगों ने एक पैनल भी बनाई, technology and energy assessment panel, ठीक है। जो वो कंट्री, ठीक है, ये पैनल का काम क्या रहेगा, जो भी कंट्री इसको साइन या फिर रेटिफाई करके गई है, वो कंट्री कैसी कैसी टेक्नोलॉजी यूज कर रही है ये चीज को रिड्यूस करने में या फिर फेस डाउन करने में, कैसी अलग प्रोडक्ट्स ला रही है इसको फेस डाउन करने में, सेफ्टी मेजर्स उसके क्या है, एनर्जी एफिशिएंसी स्टैंडर्ड्स क्या मेंटेन कर रही है, वो सारी अलग अलग चीजों पे ध्यान रखेगा ये पैनल, ठीक है। तो ये एक चीज आपको पता होना चाहिए कि किगाली अमेंडमेंट, ठीक है। तो किगाली अमेंडमेंट ये चीज बोला, उन लोगों ने ये चीज को और डिटेल्ड वे में बोला, ठीक है, कि हर एक कंट्री ने पूछा कि हम लोग कितना फेस डाउन करें, तो उन्होंने बोला ठीक है आइए बैठिए शांति से बात करते हैं। तो उन लोगों ने बोला कि हम लोग सारी कंट्रीज को तीन पार्ट में डिवाइड कर देंगे, the first group countries, second group countries and the third group countries. First group countries में डेवलप्ड कंट्रीज को डाला गया, जैसे यूएसए है, यूरोपियन यूनियन के कंट्रीज है, रशिया है, तो जो सारी डेवलप्ड नेशंस है उन सबको फर्स्ट ग्रुप कंट्रीज में डाला गया। उनको टारगेट ऐसा दिया गया कि आपको स्टार्ट करना है वो फेज डाउन की प्रोसेस 2019 से, 2019 से आपको वो फेज डाउन की प्रोसेस स्टार्ट कर देनी है। आपकी कब तक खत्म हो जानी चाहिए वो प्रोसेस, तो 2036 तक, 2036 तक वो प्रोसेस आपकी खत्म हो जानी चाहिए, जिस दौरान आपको 15% तक रिड्यूस करना है, ठीक है, 15% तक रिड्यूस करना है HFC को। तो उन लोगों ने पूछा कि किसका 15%, तो उन्होंने बोला कि आपका 2012 में जो भी लेवल था, 2012 में HFC का जो भी लेवल था उसका 15%, ठीक है। तो ये डेवलप्ड कंट्रीज को टारगेट दिया गया। डेवलपिंग कंट्रीज को और दो पार्ट में बांटा गया कि ये डेवलपिंग कंट्रीज जिसमें चाइना, ब्राजील, बाकी सारी अफ्रीकन कंट्रीज है वो, और दूसरा यहाँ पे भी डेवलपिंग कंट्रीज, डेवलपिंग इकोनॉमीज है जो थोड़ी वार्म रीजन में है, ठीक है, तो थोड़ी थोड़ी वार्म रीजन में है वो सारी कंट्रीज। तो ये सेकंड ग्रुप वाली कंट्रीज को बोला गया कि आपको प्रोसेस स्टार्ट करनी है 2024 से, 2024 से आपको प्रोसेस स्टार्ट करनी है, 2045 में आपकी प्रोसेस खत्म हो जानी चाहिए फेज डाउन की, जिस दौरान आपको 20% तक रिडक्शन करना है ऑफ the level 2021, कि आपका जो भी लेवल 2021 में होगा वो लेवल का 20% तक आपको रिडक्शन करना है। And for the third is कि आपको 2028 में चालू करना है, आपका एंड प्रोसेस होना चाहिए 2047 में, और उस दौरान आपको 15% जितना करना है रिडक्शन, 15% तक रिडक्शन करना है। कौन से लेवल का, तो 2024 26 एवरेज लेवल का आपको रिडक्शन करना है, ठीक है। तो ये तीनों कैटेगराइजेशन आपको डिटेल में अच्छे से पता होने चाहिए कि डेवलप्ड कंट्रीज को कितना दिया गया है, डेवलपिंग में दो पार्ट उसमें किसको कितना दिया गया है, ठीक है। इंडिया कहाँ पे पड़ता है, तो भाई इंडिया अपने थर्ड ग्रुप में पड़ता है, तो एटलीस्ट सबका याद रहे ना रहे, इंडिया का तो याद रहना ही चाहिए कि इंडिया को कौन सा टारगेट कब स्टार्ट करके कब अचीव करना है और कितना करना है, ठीक है। तो ये डिटेलिंग जो आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ये एक चीज हो गई किगाली अमेंडमेंट।
तो भाई अभी ये news में क्यों है? news में ये इसलिए है क्योंकि जो 2016 में जो किगाली अमेंडमेंट हुआ था उसको इंडिया ने साइन कर दिया था, उसको इंडिया ने साइन कर दिया था। अब इंडिया उसको रेटिफाई करने जा रहा है। दो वर्ड आपको ध्यान में रखने हैं कि साइन करना है और रेटिफाई। तो साइन इंडिया ने कर दिया है जहां जब किगाली में समिट मिली थी, ठीक है। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि ये तीनों जगह पे कहाँ पे है, वियना कहाँ पे है, मॉन्ट्रियल कहाँ पे है और किगाली कहाँ पे है, ठीक है। ये तीनों जगह आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा प्लीज, ठीक है। तो जो किगाली अमेंडमेंट हुआ था उसमें इंडिया साइन करके आया था कि हाँ ये जो भी आपका रूल्स या जो भी आपका कैटेगराइजेशन है, जो भी आपके टारगेट्स है, मुझे चलेगा, मैं कन्विंस हूँ, मैं ये चीज में प्रोसेस करना चाहता हूँ। तो इंडिया ने वहां पे साइन कर दी जो भी है वो, ठीक है। फिर इंडिया अपने कंट्री में आके, अब ये किगाली अमेंडमेंट तो हो गया इंटरनेशनल लेवल का रूल्स एंड रेगुलेशंस, उसको इंडिया के फॉर्म में डालना पड़ेगा कि इंडिया में अब ये चीज को कौन इम्प्लीमेंट करेगा, कौन सी बॉडी इस पर नजर रखेगी, किस तरीके से उसको इम्प्लीमेंट किया जाना चाहिए। वो पूरी प्रोसेस इंडियन स्टैंडर्ड्स के हिसाब से होनी चाहिए कि इंडिया का संविधान क्या कहता है, इंडिया की एग्जीक्यूटिव विंग क्या कहती है, इंडिया की जुडिशरी किस तरीके से, उस हिसाब से पूरा उसको ढालना पड़ेगा। तो वो प्रोसेस को बोलते हैं रेटिफिकेशन, कि इंटरनेशनल ट्रीटी या फिर कन्वेंशन को आपने आपके कंट्री में इम्प्लीमेंट किया आपके कंट्री के स्टैंडर्ड्स के हिसाब से, तो अब इंडिया उसको रेटिफाई करने जा रहा है, इसलिए ये चीज news में है, ठीक है। तो आपको तीनों स्टेज पता होने चाहिए। The first is Vienna convention, second is Montreal protocol and the third is Kigali amendment, ठीक है। तो इसके बारे में इतनी डिटेलिंग हो गई। अब यहाँ पे हर बार बात आएगी कि ozone layer को प्रोटेक्ट करना है, ozone layer को प्रोटेक्ट करना है। तो थोड़ा ozone layer के बारे में भी जान लेते हैं कि ozone layer क्या है, उसको प्रोटेक्ट करना क्यों जरूरी है, उसके बारे में थोड़े फैक्ट्स एंड फिगर्स, ठीक है। तो बेसिक चीजें आपको इतनी पता होनी चाहिए एटलीस्ट प्रीलिम लेवल पे कि ozone layer कहाँ पे पड़ता है और किस तरीके से है उसका सब स्ट्रक्चर। तो जैसे यहाँ पे मैं आपको समझाऊं कि ये अर्थ की सरफेस है सपोज के, ठीक है, ये है अर्थ की सरफेस। अर्थ की सरफेस के ऊपर एटमॉस्फेयर के लेयर है जो आप लोगों ने स्टैटिक ज्योग्राफी पोर्शन में पढ़े होने चाहिए, ठीक है। क्या आपके चार लेयर है। The first is आपका troposphere, the second is stratosphere, third is mesosphere and the fourth is exosphere, ठीक है। एक्सोस्फीयर जिसमें आपके आयनोस्फीयर, थर्मोस्फीयर, वो सब अलग अलग रीजन आते हैं, ठीक है। तो ये चार लेयर में से, ठीक है, ये चार लेयर में से ozone layer लोअर स्ट्रेटोस्फीयर में पड़ता है। लोअर स्ट्रेटोस्फीयर मींस ये वाला रीजन कि स्ट्रेटोस्फीयर के नीचे ले वाला रीजन है। लोअर स्ट्रेटोस्फीयर में आपका ozone layer है। है क्या ये ozone layer? तो ओजोन मींस ऑक्सीजन के तीन एटम मिला के ओजोन का एक मॉलिक्यूल बनाता है, that is O3, ठीक है। O3 gas का ये पूरा लेयर है, O3 gas का ये पूरा लेयर है लोअर स्ट्रेटोस्फेरिक रीजन में। इसका काम क्या है जो इसको इतना प्रोटेक्ट करना है इसको, तो ऑब्वियस काम है, आपको पता होगा ही कि सन से जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन आता है सूर्य से, सन से जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन आता है, उसमें भी स्पेसिफिकली UVB raise, ठीक है, UVA B और C आता है, जिसमें B ज्यादा हार्मफुल है, वो रेडिएशन को ozone layer एब्जॉर्ब कर लेता है, पृथ्वी तक, अर्थ तक नहीं आने देता। उससे फायदा क्या है? तो उससे फायदा ये है कि यूवी रेज अगर अर्थ तक आ गए तो ह्यूमन को प्रॉब्लम होगी, एनिमल्स को प्रॉब्लम होगी, प्लांट्स को प्रॉब्लम होगी, ठीक है, जो भी अर्थ पे लिविंग थिंग है उन सबको प्रॉब्लम होगी। ह्यूमंस को क्या प्रॉब्लम हो सकती है? तो भाई स्किन कैंसर का खतरा बढ़ सकता है, स्किन डिजीज का खतरा बढ़ सकता है, आंख में इरिटेशन हो सकता है, ऐसी अलग अलग चीजें हो सकती है, ठीक है, यूवी रेज से। एनिमल्स को क्या, तो सेम विथ एनिमल के उनको भी कुछ प्रॉब्लम्स आ सकता है, बायोलॉजिकल फंक्शनिंग उसका इधर उधर हो सकता है उन लोगों का, ठीक है, उनका हैबिटेशन डिस्ट्रॉय हो सकता है, प्लांट के वो जो फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया करते हैं उसमें हिंड्रेंस आएगा। तो ये कुछ कुछ लिविंग एंटिटीज को कुछ कुछ प्रॉब्लम्स आती है यूवीबी रेज से। तो ये एक फायदा है कि उससे प्रोटेक्शन मिलेगा because of the ozone layer, उसके प्रेजेंस के कारण ये प्रोटेक्शन मिलेगा बाकी सबको, ठीक है, तो इसलिए उसको इतना बचाना जरूरी है। अब थोड़े फैक्ट्स फिगर्स की बात करें तो ozone layer की थिकनेस आपको पता होनी चाहिए कितना मोटाई में कितना है वो साइज, उसकी थिकनेस उसकी है 300 डॉब्सन यूनिट्स, 300 डॉब्सन यूनिट्स, ठीक है, जो करीब करीब 3 मिलीमीटर जितना ही होता है, आपके 5 रुपीज या 10 रुपीज कॉइन की थिकनेस जितना ही होगा, 3 मिलीमीटर्स। तो ये आपको पता होना चाहिए, डॉब्सन यूनिट्स उसको मेजर करने का यूनिट है, ठीक है, कि 300 डॉब्सन यूनिट्स जितना होता है जनरली ozone layer, जो 3 मिलीमीटर के करीब करीब आपका पड़ेगा, ठीक है। तो ये थोड़े बहुत चीजें आपको पता होनी चाहिए ozone layer के बारे में, ठीक है। अब प्रोसेस एक बार आपको पता होनी चाहिए कि ये कैसे डिस्ट्रॉय होता है, डिप्लीट कैसे होता है, ozone layer depletion जो बोलते हैं वो किस तरीके से होता है, वो आपको आइडिया होना चाहिए। तो चालू बात होती है यहाँ से कि ये आपका CFC का एक मॉलिक्यूल है। CFC stands for chlorofluorocarbon, that is chlorine, fluorine and carbon. तो CFC का आपका ये मॉलिक्यूल है। अगर वो CFC के मॉलिक्यूल पे यूवी रेज आता है तो वो एक क्लोरीन एटम को अलग कर देता है, ठीक है। अलग हुआ हुआ क्लोरीन एटम, ठीक है, अलग हुआ हो गया वो क्लोरीन एटम ओजोन के मॉलिक्यूल को हिट करेगा, ठीक है, ओजोन के मॉलिक्यूल को हिट करके उसमें से एक ऑक्सीजन को ले लेगा और कुछ इस तरीके से एक ClO साथ में और O2 oxygen ऐसा कुछ बना देगा, ठीक है। अब एटमॉस्फेयर का एक एक्स्ट्रा ऑक्सीजन, ठीक है, एक एक्स्ट्रा ऑक्सीजन वापस ये Cl और O वाले स्ट्रक्चर को हिट करेगा और ये O2 बना देगा यहाँ पे और वापस Cl को अलग इंडिपेंडेंट कर देगा। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पे नोटिस कर रहे हो कि प्रोसेस की स्टार्टिंग में एक Cl अलग हुआ, वो Cl ने ozone layer को तोड़ा, ठीक है, ओजोन के मॉलिक्यूल को तोड़ा, ऑक्सीजन में कन्वर्ट कर दिया, और प्रोसेस के एंड में भी एक क्लोरीन, एक Cl का एटम अलग बच जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे जो ऑक्सीजन बन गया वो हमको कोई प्रोटेक्शन नहीं दे पाएगा, वो UVB raise से ये प्रोटेक्शन नहीं दे पाएगा ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल, ठीक है। तो प्रोसेस के एंड में जो एक्स्ट्रा क्लोरीन, एक्स्ट्रा तो क्या, जो क्लोरीन वापस से आ रहा है इंडिपेंडेंट, वो क्लोरीन वापस से जाके एक ओजोन को तोड़ेगा, वापस ये प्रोसेस रिपीट होगी और वापस एक क्लोरीन, वही क्लोरीन इंडिपेंडेंटली आ जाएगा। सेम क्लोरीन वापस कोई तीसरे ओजोन मॉलिक्यूल को जाके तोड़ेगा, तो ये प्रोसेस चलती रहती है, चलती रहती है। तो एक क्लोरीन का एटम हजारों ओजोन के मॉलिक्यूल को ब्रेक डाउन कर सकता है, तो इसलिए CFC इतना हार्मफुल था। तो ये एक जनरल प्रोसेस आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। ये सारी चीजें मैं आपको Preliminary पॉइंट ऑफ व्यू से करा रहा हूँ, मेन स्पेसिफिक उसका एनालिसिस कुछ अलग तरीके से होगा जिसका अभी रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। तो ये एक प्रोसेस आपको आइडिया होनी चाहिए। उसके बाद के CFC इतना डेंजरस है तो उसको तो उन लोगों ने बोला कि HFC use करो। HFC भी अगर ग्रीन हाउस गैस की तौर पे एक्ट कर रहा है तो उन लोगों ने बोला अब क्या, ठीक है, क्या HFC भी यूज नहीं करना है, तो अब क्या यूज करेंगे। तो जैसे सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि ये सारी चीजें यूज कहाँ होती है, ये सारी चीजें यूज कहाँ होती है। तो जैसे एयर कंडीशनिंग में और रेफ्रिजरेशन में, ठीक है, आपको आइडिया होगा जनरली कि एयर कंडीशनिंग में और रेफ्रिजरेटर में ये चीजें यूज होती है, ठीक है। As a refrigerant जो बाहर गर्मी छोड़ देगा और अंदर की चीजों को ठंडा करेगा, एक फ्लूइड होता है या फिर गैसियस मटेरियल होता है, वहां पे ये सारी चीजें यूज होती है। CFC है, HFC है। तो उन लोगों ने बोला ठीक है HFC use नहीं कर सकते तो HFO use करेंगे अब से। तो ये एक फ्यूचर रिप्लेसमेंट के तौर पे आया है कि हाइड्रोफ्लोरो ओलेफिन, ठीक है, हाइड्रोफ्लोरो ओलेफिन यूज करेंगे, ठीक है। क्यों यूज ये करेंगे? तो भाई इसकी टॉक्सिसिटी भी लो है, उसका ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल, ठीक है, global warming potential that means गर्मी बढ़ाने की कैपेसिटी, गर्मी एब्जॉर्ब करने की capacity, sorry, global warming potential that is गर्मी एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी उसकी लो है, तो उतना गर्मी एब्जॉर्ब नहीं करेगा तो ऑब्वियसली उतना छोड़ेगा भी नहीं, ठीक है, तो वो उसका लो है। ओजोन डिप्लीटिंग पोटेंशियल भी उसका लो है, और क्लाइमेट चेंज में ये कम से कम कंट्रीब्यूट करता है। तो सारे उसके जो भी फीचर्स कैरेक्टरिस्टिक्स है वो पॉजिटिव नोट पे है, इसलिए हम लोग HFO पे अब जा सकते हैं, और उसमें भी स्पेसिफिकली ये वाला केमिकल यूज करना है। थोड़ा टेक्निकल नाम है, याद रख लीजिएगा, HFO 1234YF ऐसा करके कुछ केमिकल है जो यूज करना है, ठीक है। तो upsc का ट्रेंड आपको पता होगा कि कोई भी news इवेंट्स है तो थोड़ा उसके फ्यूचरिस्टिक एस्पेक्ट में जाके भी पूछ सकता है, ठीक है। ये जनरली upsc प्री का ट्रेंड है, तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए।
ठीक है, कि फ्यूचर में क्या यूज करने वाला है। ठीक है, चलिए, तो इतनी चीज़ें आपको याद रखने के लिए है अभी वाले न्यूज़ आर्टिकल्स को लेकर। ठीक है, उसके अलावा आप लोग जितना भी कंटेंट मिले एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा। एनवायरनमेंट का टॉपिक है तो थोड़ा काम का रहता है upsc के लिए। ठीक है, चलिए तो मिलते हैं अगले video में अगले कोई टॉपिक के एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए। Thank you so much.